दिमाग लगा, एक ही एक ही एक ही है कयास। भाजपा भगाओ, देश बचाओ, लोकतंत्र संविधान बचाओ। कौन सी गारंटी? महंगाई के, बेरोजगारी का। तो आज मिल कहाँ रहा है? जरा आंकड़ा ला के दिखा दो। आप लोग यही बात करोगे जो भाजपा करेगा तो, तो दुर्भाग्य हो जाएगा, लोकतंत्र के चौथे स्तंभ पर ही सवाल खड़ा हो जाएगा।
अयोध्या
इसलिए कि वो आधे अधूरे मंदिर में रामलला का प्राण प्रतिष्ठा शास्त्र अनुमति नहीं देता है। ये लोग ईश्वर को भी नकार देंगे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news24 और मैं हूं आपके साथ श्वेता मिश्रा। राजद के मुख्य प्रवक्ता शक्ति सिंह यादव ने एक बार फिर से बीजेपी पर पलटवार किया है। बाकी पलटवार करते हुए उन्होंने क्या कुछ कहा है, आप उनकी बातों को सुनिए।
इसमें मुहूर्तें बनती है, अच्छे अच्छे काम होते हैं, लोग खरमास में लोग बहुत चीज़ें रुका रहता है, तो आए चूड़ा दही खाए। आप किसी के यहाँ जाते तो क्या करते, घर छाड़ देते वहीं क्या? अरे जाइएगा नौता में, निमंत्रण में बैठिएगा, खाइएगा, फिर जाइएगा। भाजपा और भाजपा के समर्थित लोगों को परेशानी तो स्वाभाविक है, क्योंकि वो तो उसको पच नहीं रहा है शुरू दिन से ही चीज।
सर, इंडिया गठबंधन में लगातार हलचल चल रही है सर।
भाजपा भाजपा में हलचल दिखाई पड़ रहा है आपको। उपेंद्र कुशवाहा चार सीट लेकर अलग घूम रहे हैं। उपेंद्र कुशवाहा कितना सीट मिलेगा पूछे हैं जाकर के? जीतनराम मांझी जी को कितना जगह भाजपा पूछे हैं जाकर के? चिराग पासवान जी पारस जी को कितना मिलेगा पूछे हैं जाकर के? जरा पूछिए ना जरा।
ले, लेकिन लोग अनुमान लगा रहे कि दही चूड़ा के पीछे बड़ा राजनीतिक होने वाला हो सकता है नीतीश कुमार फिर से पलट जाए।
ये सब भाजपा भाजपा के समर्थित लोग हैं।
अच्छा।
दिमाग लगा, एक ही एक ही एक ही है कयास। भाजपा भगाओ, देश बचाओ, लोकतंत्र संविधान बचाओ, यही कयास सब पूरा हो रहा है। बिहार जो लकीर खींचा है, जो मॉडल है महागठबंधन का बिहार का, देश इस मॉडल को स्वीकार करेगा, उसको लागू करेगा।
सर महागठबंधन का मॉडल नहीं चलेगा मोदी जी का गारंटी चलेगा इस बार।
कौन सी गारंटी? महंगाई के, बेरोजगारी का। 22 करोड़ 5 लाख से अधिक लोगों ने जो एप्लीकेंट हुए, नौकरी कितनी मिली? मैं नहीं बता रहा हूँ। भाजपा का, भाजपा कार्यालय के राज्य मंत्री ने स्वयं पार्लियामेंट के अंदर आप लोग क्यों आज मिल कहाँ रहा है?
अरे नौकरी मिल रहा है।
जरा आंकड़ा ला के दिखा दो। आप लोग यही बात करोगे जो भाजपा करेगा तो, तो दुर्भाग्य हो जाएगा, लोकतंत्र के चौथे स्तंभ पर ही सवाल खड़ा हो जाएगा। जब जब स्वयं ही जब शंकराचार्य ने कहा कि शास्त्र अनुकूल प्राण प्रतिष्ठा भगवान राम लला का नहीं है, इसलिए कि वो आधे अधूरे मंदिर में रामलला का प्राण प्रतिष्ठा शास्त्र अनुमति नहीं देता है।
अयोध्या मंदिर हाँ हाँ।
अब शंकराचार्य को भी लोग, चारों पीठ को भी लोग, अब उनको भी इस्लाम परस्त कहने शुरू कर दिए भाजपा कंट्रोल एजेंसी। यार ईश्वर भी आ जाएंगे, शास्त्र सम्मत बात करेंगे, शास्त्र के अनुकूल बात करेंगे, तो ये भाजपाई, ये दंगाई, ये लोग ईश्वर को भी नकार देंगे।
अच्छा आप रोजगार की बात कर रहे हैं तो जो करोड़ों का मंदिर बना वहां तो रोजगार देने की बात कर ही रहे हैं मोदी जी।
हम तो पूछ रहे हैं ना, हम तो पूछ रहे हैं, आपने शायद आप लोग को ज्ञान नहीं है या जानते नहीं हैं।
हाँ।
शंकराचार्य ने कहा कि आप सभी लोगों से चंदा लिया, सनातन धर्म के सभी लोगों से, शंकराचार्यों से चंदा लिया, और वहाँ कौन बोल रहा है? बैठा हुआ जो है कह रहा है कि रामानंद पंथ का, तो मैं मानता हूँ अगर रामानंद पंथ का है तो ट्रस्ट में बैठने वाले लोगों को बाहर करो और निर्मोही अखाड़ा को सौंपो जो पूजा करता था। ये कौन बोल रहा है कि रोजगार दे रहा है?
मोदी जी बोल रहे हैं।
अरे तो वही लेके घूमिए आप भी, आपको रोजगार मिल जाएगा।
तो जैसा कि शक्ति सिंह यादव ने राम मंदिर को लेकर बीजेपी पर प्रहार किया है, बाकी इस खबर में बस इतना ही। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे ek news24. अगर आप ये वीडियो हमारे Facebook पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करें और अगर यही वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।